Assalam-O-Alaikum my YouTube family, welcome to my kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज बहुत ही मज़ेदार किस्म की क्विक रेसिपी हम बनाने जा रहे हैं। ये झटपट 15 मिनट में तैयार हो जाती है। इसके लिए मैंने इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। वन चॉप्ड अनियन, एक मैंने shimla mirch को इस तरह से काटा है और आलू को भी मैंने इस तरह से काटा है और साथ मैंने छोटा छोटा लहसुन को काट कर रखा है। एक टोमेटो को चॉप किया है, साथ मैंने थ्री टेबलस्पून योगर्ट लिया है और थोड़ा सा धनिया को काट कर रखा है। वन टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टेबलस्पून नमक लिया है, हाफ़ टेबलस्पून हमने गरम मसाला पाउडर और हम लोगों ने वन टीस्पून के करीब हल्दी ली है। सबसे पहले हमने जो क्यूब्स की फॉर्म में आलू काटे थे उन्हें हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने ऑलमोस्ट इसके अंदर वन कप ऑयल डाला है। ज़्यादा फ्राई नहीं करना, बस थोड़ा सा फ्राई करना है ताकि हमारे आलू गल जाएं। और उसके बाद हमारे आलू गल गए हैं, मैंने निकाल लिए हैं। अब जी इसके अंदर हम shimla mirch को फ्राई करेंगे। मैक्सिमम वन टू टू मिनट, इससे ज़्यादा हम फ्राई नहीं करेंगे। जी हमारी shimla mirch भी ऑलमोस्ट फ्राई हो चुकी है जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद मैंने हाफ़ ऑयल निकाला है। अब इसके अंदर मैं अपना जो हमारा चॉप्ड अनियन था वो डालूँगी। उसको हल्का सा पिंक करना है। पिंक करने के बाद इसके अंदर पानी डाला है। पानी डालने की रीज़न ये है कि अब अगर इसके अंदर मैं लहसुन डालूँगी ना, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने डाला है, तो लहसुन प्याज इसका कोई स्मेल नहीं आएगा। जी इसके अंदर मैं टोमेटो डाल चुकी हूँ। उसके बाद मैं हमने ये अपना दही डाला है। दही मैंने बीट नहीं किया था इसलिए थोड़ा सा मुझे इशू हो रहा है। आप लोग जब भी डालेंगे तो बीट कीजिएगा। मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाला है ताकि दही की जो ऊपर फ़ैट आ रही है ये हमारी एडजस्ट हो जाए और ऑलमोस्ट हो रही है। अब मैंने लाल मिर्च पाउडर इसके अंदर डाल दिया है और जी ये हमारा हल्दी पाउडर जा रहा है। इसको अच्छे से मिक्स करूँगी मैं इसके अंदर। और जो टोमेटो हैं वो थोड़े नरम हो गए हैं इसलिए मैं उन्हें हल्का हल्का पीस रही हूँ ताकि वो पेस्ट बन जाए। और ये जी हमारा हाफ़ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर है, इसे भी मैंने अंदर डालकर अच्छे से मिक्स कर दिया है। ये बहुत झटपट तैयार होने वाला सालन है। ये जी वन टेबल स्पून हमारा सॉल्ट इसके अंदर गया है। वो गलती से मैंने टू टेबल स्पून पहले डाला हुआ था इसलिए मैंने उसे निकाल दिया। थोड़ा सा पानी मैंने और डाला है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारा मसाला भी एडजस्ट हो जाए। जी मसाला ऑलमोस्ट रेडी है। अब इसके अंदर जो हमने फ्राई करके आलू और shimla mirch रखे थे उसे मैं डालूँगी और इन्हें मैं अच्छे से मिक्स कर मिक्स करने के बाद इसको बस हमने दम लगानी है दो मिनट की और हमारी रेसिपी रेडी है। इसको आप सहरी में बनाएं और ख़ूब इंजॉय करें। सहरी इफ्तारी जब भी आपके पास टाइम ज़्यादा ना हो तो जल्दी से ये वाली रेसिपी बनाएं। जी अब मैं इसके अंदर हरा धनिया डालूँगी और इसको मिक्स करके दो मिनट का दम लगाऊंगी। जी मैं अभी इसे दम लगाकर आपको फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ।
माशाल्लाह जी, जैसा आप देख सकते हैं हमारी रेसिपी बिल्कुल रेडी है और कितना प्यारा कलर आया है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जी अभी मैं इसे सर्व करती हूँ और घर वालों से पूछती हूँ उन्हें कैसा लगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।